हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यट्यूब चैनल पर तो गाइस क्या आप जब भी किसी एप्लिकेशन को इंस्टॉल करने जा रहे हैं तो वहाँ पर इस प्रकार की प्रॉब्लम आ रहे हैं देर वाजब प्रॉब्लम पार्सिंग दब पैकेज या फिर लिखा हुआ आ रहा है एप नौट इंस्टॉल्ड तो गाइस कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्ब कर सकते हैं इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं तो वीडियो में बने रहे हैं वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आगे भी आप ऐसे इंट्रेस्टिंग उडियो पाने वाले हैं तो यहाँ पर आपको करना क्या है सबसे पहले आप जिस भी एप को इंस्टॉल करने जा रहे हैं आपको चेक करना हो कि ओ एप्लिकेशन लेटेस्ट वर्जन है की नहीं है अगर आपका फोन अपडेट रहेगा निव वर्जन अगर आप अपडेट किये रहेंगे अपने फोन को और एप्लिकेशन ओल्ड वर्जन रहेगा थोड़ा पुरानर रहेगा कोई गेम हुआ या फिर कोई भी एप्लिकेशन हुआ तब भी guys अगर आप install करेंगे तो install नहीं होता है तो आपको check करना होगा कि कौन सा आप version install करने जा रहे हैं तो guys कैसे आप पता करेंगे कौन सा version है तो फिर आपको क्या करना है इस application में जाना है सबसे पहले क्या करना है आपको play store से जाकर Z Achiever नाम के app को install कर लेना है 4MB का app है यहां से install कर लेना इसका logo आप यहाँ पर देख सकते हैं तो चलिए हम इसे अब open करते हैं permission को allow कर देना है guys फिर आप जहाँ पर भी application रखे हैं आपको वहाँ पर जाना है जैसे कि A हो गया तो अगर इसका जानना है कि इसका latest version क्या है तो कैसे पता करेंगे आपको देखिए इसपे tap किये रहना है जैसे tap किये रहेंगे आपको एक बाद tap नहीं करना है आपको इसपे देखिए tap किये रहना है इसपे दबा के रखना है तो यहाँ पर एक option मिलेगा आपको information का आपको इस information पर click करना है जैसे click करेंगे आपको यहाँ पर सब कुछ इसका detail मिल जाएगा आप यहाँ नीचे check करेंगे तो version के सामने आपर लिखा हुआएगा कि कौन सा version है यहाँ पर check करना चेक करने के बाद अगर आप play store से कर रहे हैं नहीं हो रहा है तो play store पर जाकर search करके check करना कि वहाँ पर कौन सा update है या फिर आप कहीं पर भी बता कर सकते हैं कि कौन सा इस समय latest version है फिर यहाँ पर आप देख लेना अगर आपका पुराना version रहेगा तब भी हो सकता install नहीं हो रहा है तो आपको नए version को install करना होगा अब इतना check करने एक बाद आपको क्या करना है जब भी किसी app को install करना अगर आपके file manager से नहीं हो रहा है तो आप Zachiever app से install करना चलिए हम इससे install करके आपको दिखाते हैं तो यहाँ पर हम click करते हैं एक बार app पे click करना है जैसे click करेंगे अब install पे click करना है अब install पे click करते हैं देखें app install मतलब की app install हो चुका है अब मिया से done करते हैं तो guys इतना आपको चेक करना है कि जो application आप install करने जा रहे हैं वो कौन सा version है अगर old version रहेगा तो install नहीं होगा या फिर हो सकता है आपका phone अपडेट नहीं हो अगर आपका phone पुराना है अपडेट नहीं होता है तो फिर अगर कोई भी app latest version रहेगा निव वर्जन रहेगा तब भी हो सकता है आपके phone में install नहोगा इस ऐसा होता है तो अगर आपका phone अपडेट नहीं होता है पुराना है तो जो भी application आप install करना हो थोड़ा old version करना install हो जाएगा latest version करेंगे तो problem आ सकती है यह वाली देरवाज यह problem वाली और गैस अगर आपका phone लेटेस्ट वर्जन है तो जो भी application इस्टॉल करना लेटेस्ट वर्जन करना install हो जाएगा कोई भी problem नहीं आएगी तो गैस आज गुड़ियों बसतना ही वडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए थैंक्यू, have a nice day